IITian Trader Family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं मार्केट के अंदर जो यहाँ पे गिरावट हुई है, वो गिरावट की पीछे की असल वजह क्या है, क्रैश क्यों हुआ है मार्केट, और अब आपको जो अपने मिड कैप है, स्मॉल कैप है, लॉन्ग टर्म का पोर्टफोलियो है, मिड टर्म का पोर्टफोलियो है, शॉर्ट टर्म का पोर्टफोलियो है, उसमें क्या करना चाहिए। और फिर आपको यह भी जानना सबसे इंपॉर्टेंट है कि मार्केट अब कब फिर से चलने की शुरुआत करेगा और ये जो गिरावट है वो अगर एक्सटेंड होती है तो ये कहां तक जा सकती है। तो काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप जरूर से जरूर देखिएगा, पूरा वीडियो देखना है, स्किप आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है। साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस कर सकते हो, कोई सवाल है तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम जो यहाँ पे बात करने वाले हैं कि किस तरीके से है जो मार्केट है वो यहाँ पे काम कर रहा है और उसके ऊपर जो यहाँ पे गिरावट है वो किस तरीके से हो सकती है। अब सबसे पहले मैं आपको समझाऊंगा कि देखो मार्केट के अंदर सभी इवेंट्स है, वो मैं आपको यहाँ पे एक बार सबके सब इवेंट हैं वो आपके सामने लगा देता हूं, ठीक है। ये सभी इवेंट्स मैंने आपके सामने लगा दिए हैं, ठीक है। अब हम मार्केट के पीछे की वजह, गिरावट की वजह हम देखेंगे, क्योंकि मार्केट के अंदर कुछ ग्लोबल चीजें हो रही हैं, इंटरनल जो डोमेस्टिक चीजें हैं वो हो रही हैं, और उनका समझना आपके लिए बहुत जरूरी है, ठीक है। तो सबसे पहला और सबसे बड़ा जो इंपैक्ट है ना वो है इलेक्शन का। उसके बाद में हम समझेंगे जो F I I and D I I की एक्टिविटी हो रही है उसके बारे में, और फिर यहाँ पे जो इंडिया के इंडाइसेस है, Nifty, bank Nifty, small cap, mid cap, ये क्या कर रहे हैं, इनके चार्ट भी मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो पूरा देखना। साथ में global indices Dow Jones, Nasdaq, S and P 500, Nikkei, gold, silver, crude, ये सब क्या कह रहे हैं, ठीक है, ये क्या बोलना चाहते हैं, ठीक है, बिहाइंड द वॉल क्या है, वो सब चीजें यहाँ पे आपको जानने को मिलने वाली हैं। तो देखो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इंडिया की जो मार्केट है उसने लाइफ आई है वो यहाँ पे क्रिएट किया, और उसके बाद में जो सेलिंग आई है वो काफी तगड़ी सेलिंग आई है। मैं अगर आपको एक चार्ट है वो दिखाना चाहूं तो यहां पे आपके सामने है जो अपने इंडिया के इंडाइसेस हैं वो, और जो यहां पे हम डिस्कस करेंगे वो लगे हुए हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आपको दिखा, अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे स्क्रीन है वो आपको दिख रही है।
और मैं थोड़ा सा इसको क्या करता हूं, छोटा करता हूं। अब यहाँ पे आपको जो चीजें दिख रही हैं उसके अंदर आप देखिए कि मार्केट के अंदर जो यहाँ पे लाइफ हाई बना उसके बाद में इंटेंसिटी ऑफ सेलिंग काफी तगड़ी है। उसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पे लगभग सेवन टाइम्स यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लिया था और उसको यहाँ पे क्लोजिंग बेसिस पे मार्केट ने ब्रेक डाउन कर गया। अब अगर सिर्फ एक दिन यहाँ पे, ठीक है, सिर्फ एक दिन ये वाली ट्रेंड लाइन के नीचे मार्केट सस्टेन कर गया तो फिर मार्केट यहाँ पे नीचे आएगा और नीचे के अंदर जो ये वाला जो सपोर्ट एरिया है, ठीक है, ये एक काफी अच्छा एक सपोर्ट एरिया है, इसको आप ब्रेकर भी मान सकते हो। तो मार्केट फिर इस वाले चैनल के अंदर चलने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको पहले भी बताया था। अब अगर मार्केट के अंदर गिरावट हुई तो आप देखोगे कि मार्केट ने हाई बनाया और क्या ये यहां से, ठीक है, पिछले वीक से ही क्या इलेक्शन की चीजें हो गई या फिर ऐसी कोई चीज हो गई, ठीक है। अगर आप डाउ जोन्स को देखोगे तो वहां पे सब चीजें सही दिख रही हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा ये चार्ट है उसको आप देखो, ठीक है। अगर मार्केट के अंदर चीजें खराब होती हैं, Election Impact हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, सबसे पहले Election Impact हम पढ़ेंगे। तो Election Impact अब देखो, मार्केट के अंदर ये चल रहा है कि बीजेपी है वो 300 के करीब बनाएगी, पहले 400 के बाहर जा रही थी, ठीक है। तो सीधी सीधी बात, पहले तो 400 पार है ना, वो सिर्फ बीजेपी नहीं थी, ठीक है, सिर्फ बीजेपी नहीं थी, बीजेपी प्लस एनडीए था, ठीक है, ये समझ में आना चाहिए आपको, ठीक है। और 300 जो बताया जा रहा है ना, वो सिर्फ बीजेपी की जो डेटा है वो बताया जा रहा है, इसमें यहाँ पे माइनस वो जो यहाँ पे प्लस नहीं है, ये यहाँ पे जो एनडीए है वो प्लस नहीं है, ठीक है। अब जो यहाँ पे सट्टा बाजार है और जो फलोदी का सट्टा बाजार है, ठीक है, फलोदी सट्टा बाजार है, उसने पहले ये कहा था कि बीजेपी की 345 के करीबन सीटें आ सकती हैं, जो अभी वो 300 के करीबन बता रहा है। तो क्या हो जाएगा, सबसे पहले मैं आपको पूछना चाहूंगा कि अगर मोदी जी की सीटें हैं या बीजेपी की सीटें हैं, ठीक है, 300 भी आ जाती है तो क्या हो जाएगा, कौन सा पहाड़ टूट जाएगा? आपको पता है कि फाइव ईयर तक तो ये मोदी जी की गवर्नमेंट आने ही वाली है, फाइव ईयर तक तो मोदी जी की गवर्नमेंट आएगी और मार्केट है वो यहाँ पे पॉलिसी का कंटिन्यूएशन चाहता है, वो मार्केट को पॉलिसी का कंटिन्यूएशन मिल जाएगा, एक ठीक ठाक मेजोरिटी के साथ में गवर्नमेंट बन जाती है तो वो मिल जाएगा। और इस बार चांसेस पूरे हैं कि अच्छे तरीके से ही यहाँ पे गवर्नमेंट बनेगी, तो चाहे 300 एंड सीटें आए चाहे 400 एंड सीटें आए, उससे कुछ भी मार्केट के अंदर यहाँ पे फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है, ये चीज आपको समझ में आनी चाहिए। लेकिन मार्केट के अंदर आप देखोगे कि मार्केट ये जो काम कर रहा है ना, वो क्या करना चाहता है, वो सरप्राइज करना चाहता है या फिर लेने का मौका देखना चाहता है। क्योंकि एफआईआई वाले है ना, एफआईआई को आप डेटा जाकर के देखोगे ना, इन सब चीजों को आप देखना, समझना इनको, ठीक है, मैं यहाँ पे इलेक्शन की चीजें आपको मैंने बताई, ठीक है, फर्स्ट पॉइंट मैंने डिस्कस किया है इलेक्शन, ठीक है, इसको और भी हम करेंगे, सब चीजें को रिलेटेड, ठीक है। एफआई को आप देखो, ठीक है, इलेक्शन की वजह से कोई इंपैक्ट नहीं होना चाहिए इटसेल्फ, ठीक है, लेकिन एफआईआई को आप देखोगे तो पिछले तीन साल से वो बेच ही रहे हैं, क्या कर रहे हैं, बेच रहे हैं, तो उनको लेना है, ठीक है, उनको लेना है तो उनको क्या कर रहे हैं वो, वो मार्केट को गिरा करके लेना चाहते हैं, तो उनको लेना है तो वो मार्केट को गिराएँगे, ठीक है, और वो कंटिन्यूअसली सेल कर रहे हैं। लोगों के अंदर ये डर है कि मार्केट गिर जाएगा, खराब हो जाएगा, क्रैश हो जाएगा। हाँ, ये सब चीजें होती हैं, लेकिन जितना मार्केट के अंदर जो क्रैश सोचते हो ना आप, वो क्रैश नहीं होगा, ठीक है, जो आप कोरोना टाइप का सोच रहे हो ना, वो चीजें नहीं होंगी। क्या मोहर, आप अपने दिल से पूछो कि बीजेपी की गवर्नमेंट है वो बनेगी या नहीं बनेगी, ठीक है, अपने दिल से पूछो, ठीक है। तो अगर बनेगी ना तो फिर मार्केट के अंदर आप फिर से जुलाई के अंदर जाकर के देखोगे, क्योंकि जुलाई के अंदर क्या आने वाला है, जो बजट है, फुल फ्लैश बजट है, वो आने वाला है, और उस टाइम पे फिर मार्केट नया हाई लगाएगा ना यहाँ पे, ठीक है, तब आप सोचोगे कि देखो हमने बोला था, लेकिन आप यहाँ पे बाहर हो जाओगे। ये चीज आप सोचिए, मार्केट के अंदर जो एफआईआई वाले हैं ना वो बहुत तेज है, वो आप सबको बाहर कर देंगे। तो ये चीज आपको नहीं करनी है, आपको लॉन्ग टर्म का, मीडियम टर्म का जो पोर्टफोलियो है उसको बनाए रखना है, जो एसआईपी चल रही है उसको चलाए रखना है। आपके सामने एक डेटा मैं बताना चाहूँगा, आप खुद से जाकर के सर्च करिएगा, ठीक है, ये मेरे बोलने से बिलीव नहीं करना, ठीक है। आप देखो कि अप्रैल का जो एसआईपी का डेटा है, ठीक है, म्यूचुअल फंड के अंदर लोगों का एसआईपी जाता है, तो अप्रैल के अंदर एसआईपी है वो ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ यहाँ पे गया है, तो रिटेल का पैसा आ रहा है, ये म्यूचुअल फंड की तरफ से यहाँ पे मार्केट के अंदर आ रहा है। तो आप देखो कि मार्केट के अंदर पैसा आ रहा है, कहीं नहीं जा रहा। तो ये सब चीजें होती रहेंगी, पार्ट ऑफ जो यहाँ पे लाइफ है, ठीक है, पार्ट ऑफ ट्रेडिंग है, वो सब चीजें चलती रहेंगी, आपको इन सब चीजों से डरना नहीं है, ठीक है। एफआईआई वाले बेचते रहेंगे और डीआईआई वाले बाइंग करते रहेंगे, और डीआईआई वाले बेचेंगे तो एफआईआई वालों को लेना पड़ेगा। तो पहली मैंने इलेक्शन की जो चीजें थी वो मैंने आपको बताई है, ठीक है, एफआईआई का डेटा है वो मैंने आपको डिस्कस कर दिया है। अब इलेक्शन का ही एक डेटा है वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी यहाँ पे तीन फेजेस के जो इलेक्शन है वो कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है, और तीन फेज के अंदर ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट यहाँ पे सीटों के जो इलेक्शन है हो चुके हैं। इसके बाद में चार फेज हैं वो बचे हुए हैं और फिफ्टी परसेंट जो सीटें हैं उनके इलेक्शन बाकी हैं। लेकिन आप देखोगे कि इलेक्शन कंप्लीट हो जाएँगे और फर्स्ट जो जून है, ठीक है, फर्स्ट जून को रात से, ठीक है, फर्स्ट जून की नाइट से आपको ये चीजें ध्यान में रखनी है कि फर्स्ट जून की नाइट से जो एग्जिट पोल्स हैं, ठीक है, उनके डेटा है वो आना शुरू होंगे, और उनके डेटा आना शुरू होंगे तो ये एक जून, दो जून और तीन जून तक ये चीजें चलती रहेंगी। और फोर्थ ऑफ जून को यहाँ पे क्या है, रिजल्ट आएगा और उस दिन है वेडनेसडे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको फोकस करके रखना है कि यहाँ तक, ठीक है, जब जून आएगा ना, ये जून एग्जिट पोल आएंगे, उससे एक दिन पहले तक मार्केट के अंदर गिरावट हो सकती है और हो सकता है कि यहां पे मार्केट रुक जाए और यहां पे मार्केट रुकने के बाद में यहां से ही घूम जाए। और अगर मार्केट को एफआईआई वाले गिराना चाहते हैं तो ये वाला जो एरिया है वो ब्रेकडाउन करेगा और ये डाउन साइड के अंदर जो ट्रेंड लाइन है उसकी तरफ आएगा। और वर्स्ट केस सिनेरियो के अंदर, ठीक है, मार्केट के अंदर गिरावट होती है तो ये वाला जो जो एरिया है, ठीक है, ये वाला एरिया की ये अठारह हजार एक सौ सत्तानवे मत समझ लेना, उसके अंदर ये नौ सौ नौ पॉइंट एरिया, ठीक है, यहां से यहां तक की गिरावट आप मान के चलोगे तो 21,100 तक है। वर्स्ट केस सिनेरियो में यहां तक मार्केट जा सकता है। कितना परसेंट होता है? 4.14% होता है। तो अगर कोई चीज खराब होती है तो इतनी गिरावट हो सकती है, इससे ज्यादा गिरावट बिल्कुल भी नहीं होगी, ठीक है। और हो सकता है ये यहीं पे रुक जाए, ये चीज यहां पे निफ्टी बोल रही है, ठीक है। इसके बाद में बैंक निफ्टी के चार्ट में हम चलते हैं और बैंक निफ्टी के चार्ट में भी आप देखोगे तो इसके अंदर अगर यहां पे आप देखो तो इसके अंदर क्या बोल रहा है, बैंक निफ्टी का चार्ट बोल रहा है कि ये इस वाले चैनल को फॉलो कर रहा था और एक बड़े चैनल के अंदर रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आ रहा है, ठीक है। तो हो सकता है ये यहां पे ही सपोर्ट ले ले या फिर हो सकता है गिर जाए। तो गिरता है तो ये यहां से सिर्फ यहां तक की गिरावट की जगह है, इसमें ऑलमोस्ट थ्री परसेंट की गिरावट की जगह है, चौदह सौ पॉइंट की गिरावट की जगह है, इससे ज्यादा गिरावट की जगह नहीं है। तो आप एक दिन में गिरा दो, ठीक है, जो गिराना है एक दिन में गिरा दो, ठीक है, बस इतनी ही जगह है। तो क्या इतनी सी जगह के लिए आप अपने काम को यहाँ पे बंद कर दोगे या फिर आप छोड़ करके चले जाओगे? तो ऐसा नहीं करना है, मुझे नहीं लगता कि इससे ज्यादा गिरावट होगी, ठीक है। अगर हम यहाँ पे मिड कैप की बात करें तो मिड कैप आप देखो, ठीक है, मिड कैप को आप देखोगे तो यहाँ पे चार्ट को मैं थोड़ा सा क्या करता हूं, पीछे करता हूं, आपको समझ में आना चाहिए कि यहाँ पे मिड कैप ने यहां से जब गिरावट दी थी उसके बाद में वापस नया हाई लगाया है और ये यहां पे आया है, थोड़ा सा क्लोजिंग बेसिस पे क्लोज करके गया है, तो लेकिन हो सकता है कि यहां से रिकवरी दे दे। और अगर इसमें भी गिरावट होती है तो ये सबसे अच्छा एक सपोर्ट एरिया है 48,000 का, ऑलमोस्ट थाउजेंड पॉइंट की गिरावट हो सकती है। और अगर एक वर्स्ट केस सिनेरियो जो मैं बोल रहा हूं तो गिरा दो यहां पे, ठीक है, यहां तक ये आ सकता है ऑलमोस्ट अड़तीस सौ पॉइंट तक, लगभग सात परसेंट आठ परसेंट के करीबन। तो निफ्टी अगर यहां पे आप देखोगे कि फोर परसेंट गिरेगा तो मिड कैप तो सात से आठ परसेंट गिर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हर एक स्टॉक के अंदर टेन टू फिफ्टीन से ट्वेंटी परसेंट की यहां पे रिस्क है, बस इससे ज्यादा नहीं है। और इतना तो स्टॉप लॉस भी होता है लोगों का। तो अब अगर आपने ऊपर नहीं बेचा है तो अब आपको बेचने की जरूरत नहीं है, ठीक है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। आप स्मॉल कैप को देख लो, स्मॉल कैप के अंदर क्या है, स्मॉल कैप में भी यहां पे सपोर्ट एरिया के अंदर आ चुका है। अगर ब्रेकडाउन देता है, वर्स्ट केस सिनेरियो होता है तो यहां से दस परसेंट ये गिर सकता है और दस परसेंट डेढ़ हजार पॉइंट होता है, तो ये इतनी गिरावट हो सकती है।
ये मैं वर्स्ट केस सिनेरियो की बात कर रहा हूं, ठीक है। अब हम गोल्ड की बात कर लेते हैं, तो गोल्ड के अंदर क्या चल रहा है आप देखोगे कि गोल्ड है वो ऑलमोस्ट यहाँ पे फरवरी से यहाँ पे अप्रैल तक 17% चल गया, ठीक है। तो क्या इसके अंदर थोड़ी करेक्शन नहीं हो सकती? और करेक्शन हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। यहाँ पे आप देखोगे तो इसके अंदर एक छोटा सा पैनल चैनल भी है, वो भी बना हुआ है। थ्री ओवर का चार्ट अगर हम लगा के देखें तो यहाँ पे चार्ट पे आप देखोगे तो ये इस वाले चैनल को फॉलो कर रहा है, यहाँ पे रुका हुआ है, ब्रेकआउट देगा तो अपसाइड में जाएगा, लेकिन यहाँ पे इसके पास में एक बार ये आ सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है, क्योंकि क्रूड है उसके अंदर एक थोड़ी सी गिरावट होनी बाकी है। 85 के पास में जाकर के वो वापस 80 या 81 के आसपास में आ सकता है। तो जब क्रूड यहाँ पे धीमा होगा तो यहाँ पे भी धीमा जो धीमापन है वो आ सकता है। इस चीज को आपको ध्यान रखना है। तो ये क्रूड यहाँ पे बोल रहा है, ठीक है, गोल्ड बोल रहा है। इसके बाद में सिल्वर आप देख लो, सिल्वर के अंदर यहाँ पे अभी टॉप के पास में जा सकता है और वहां से रिवर्सल ले सकता है। अभी वीकनेस नहीं दिख रही है, लेकिन ये जा सकता है अप साइड में, ठीक है। डाउ जोन्स के अंदर आप देखोगे कि इसके अंदर कौन सी यहाँ पे वीकनेस आपको दिख रही है, अभी कोई वीकनेस नहीं दिख रही है, यहाँ से अपसाइड हो सकती है, कोई भी यहाँ पे डाउन साइड के बारे में नहीं सोच सकता इसको देख करके। नैस्डैक को आप देखोगे तो नैस्डैक के अंदर भी आप देखोगे कि वीकनेस नहीं है, अपसाइड में जा सकता है ऊपर के अंदर यहाँ पे। इसके बाद में यहाँ पे आप देखोगे कि जो एस एन पी 500 है, ठीक है, इसके अंदर भी तेजी हुई है, यहाँ पे ये गैप बने हुए हैं तो ये गैप भरने के लिए आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे वीकनेस अभी चार्ट को देख करके नहीं लग रही है, ठीक है, यहाँ से अपसाइड बन सकती है इनके अंदर, ये चीज आपको ध्यान रखना है। निक्के को आप देखोगे तो सपोर्ट एरिया के पास में है, ब्रेकडाउन देता है तो थोड़ा जा सकता है, लेकिन सपोर्ट एरिया है काफी अच्छा, तो इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद में हम अगर बात करें जापान की, सॉरी जापान हो गया। अब जो ब्रेंट क्रूड है उसको आप देखो, ब्रेंट क्रूड है यहाँ पे इसके अंदर क्या हो रहा है, ये सपोर्ट एरिया के अंदर आया है और यहाँ पे इसके अंदर थोड़ा सा बाउंस हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे कि ये inverted sorry head and shoulder बना करके ब्रेकडाउन दिया है, तो यहाँ पे अब थोड़ा सा बाउंस कर, बाउंस कर सकता है यहाँ तक। फिर इसके अंदर मुझे लगता है कि ये वाले जो लेवल हैं ये फिर से एक बार आ सकते हैं, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अभी सारे के सारे चार्ट्स हैं वो ग्लोबल की बात करें तो वो अपसाइड में दिखा रहे हैं। इंडिया के चार्ट के अंदर सिर्फ जो इलेक्शंस हैं उनकी वजह से कोई प्रॉब्लम है वो हो रही है, ठीक है। अब आप देखोगे इंडाइसिस के अंदर मैंने आपको बताया कि निफ्टी, बैंक निफ्टी, ये बैंक निफ्टी है वो 3% गिर सकता है वर्स्ट केस सिनेरियो में, ये 4%। स्मॉल कैप की अगर हम बात करें तो ये ऑलमोस्ट यहाँ पे 10% के करीबन होगा और ये 9% के करीबन होगा, ठीक है। डाउ जोन्स अपसाइड में, नैस्डैक अपसाइड में, ये अपसाइड में, निके अपसाइड में, गोल्ड अपसाइड में भी जा सकता है, डाउन साइड में आ सकता है, लेकिन एक बार डिप आ सकती है, क्रूड में भी एक बार डिप आ सकती है, सिल्वर में अभी यहाँ पे डिसाइड नहीं कर सकते। तो ये चीजें आपको मैंने बताई हैं कि आपको इलेक्शन के अंदर आप देखोगे कि एग्जिट पोल के रिजल्ट्स हैं वहां तक की रात तक क्या हो सकता है।
मार्केट के अंदर जो पोजीशंस हैं उनको हल्का करके जाएगा मार्केट, किसी भी तरीके से ऐसे नहीं जा सकता कि वहां पे आ, मार्केट है वो एकदम खराब हो, ठीक है। वहां पे मान लो बीजेपी की 300 सीटें आती हैं तो हल्का रहेगा मार्केट, तो 300 सीटें आ गई, इसका मीनिंग है कि गवर्नमेंट बन गई और वहां से भी सेलिब्रेट करेगा। और अगर ये 400 भी आती हैं और हल्का है मार्केट तो भी ये सेलिब्रेट करेगा, ठीक है। तो ये कंडीशन क्रिएट करके जाना चाहता है मार्केट। तो हो सकता है अभी एक सपोर्ट एरिया है वहां पे ये आ सकता है, थोड़ी थोड़ी गिरावट और हो सकती है, वहां पे आकर के ये पोज ले सकता है। और अगर बस यहाँ पे एक सिनेरियो होता है, गिरावट यहाँ पे बढ़ती है, ठीक है, डीआईआई वालों को ज्यादा ही लेना है या कुछ करना है, तो वो चीज यहाँ पे फिर मार्केट के अंदर गिरावट करके निफ्टी को नीचे वाले लेवल के पास में ला सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि मार्केट के अंदर जो गिरावट है वो सिर्फ यहाँ पे थर्ड यहाँ पे जून तक आप मान के चल सकते हो। वहां पहले तो आपको ये भी समझना है कि ये कंटिन्यूअसली ऐसी गिरावट नहीं होगी, ठीक है। कंटिन्यूअसली मार्केट है वो यहाँ पे गिर रहा है 7 से 8 दिन से, ठीक है, और यहाँ पे फिर थोड़ा सा रुकने की कोशिश करेगा और डिप फिर मिल सकता है उसके अंदर, लेकिन कंटिन्यूअसली नहीं जाएगा। तो आपको सिर्फ यहां तक पोजिशंस को संभालना है, उसके बाद में फिर इलेक्शन है, उनके रिजल्ट्स आ जाएंगे, गवर्नमेंट है वो इलेक्ट हो जाएगी और पॉलिसीज हैं, ठीक है, वो यहाँ पे कंटिन्यूएशन हो जाएगी। उसके बाद में मार्केट के दिमाग में चलेगा बजट, ठीक है। तो बजट के बाद में यहाँ पे बहुत सारी घोषणाएं हैं वो होने वाली हैं। मार्केट यहाँ पे जो बीजेपी है उन्होंने जो 100 दिन है, ठीक है, उन 100 दिन के लिए यहाँ पे बहुत सारी घोषणाएं कर रखी है, बहुत सारे कार्यक्रम है, तो वो सब चीजें जैसे जैसे निकल करके आएंगी। गवर्नमेंट आपको पता है कि यहाँ पे बीजेपी बीजेपी की बननी है, तो सिर्फ आपको वहां तक संभालना है, उसके बाद में आपको डरना नहीं है। मार्केट न्यू हाई लाइफ उसके बाद में लगाएगा। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, डरना घबराना नहीं है। आपको मिड कैप है, ठीक है, चाहे स्मॉल कैप है, ठीक है, सॉरी ये मिड कैप स्मॉल कैप नहीं बोलना चाहिए। आपका जो पोर्टफोलियो है वो चाहे आप मीडियम टर्म का मान के चलिए, स्मॉल यहाँ पे शॉर्ट टर्म का मान के चलिए, ये स्मॉल कैप बार बार में आ रहा है, शॉर्ट टर्म का मानिए या फिर लॉन्ग टर्म का मानिए। शॉर्ट टर्म के अंदर आप थोड़ा सा यहाँ पे 15 से 20 दिन तक थोड़ा सा साइड में हो जाइए, मिड में आप रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लिया हुआ नहीं है तो थोड़ा सा और वेट कीजिए, उसके बाद में लेना है, 15 से 20 तारीख के बीच में लेना है, ठीक है। लॉन्ग टर्म का है, नहीं लिया हुआ है या फिर और ऐड करना है, 15 से 20 तारीख तक ऐड करने की कोशिश कीजिएगा। लिया हुआ है छोड़ना नहीं है, बिल्कुल भी कंटिन्यू रखना है। एसआईपी है कंटिन्यू रखिए, और शॉर्ट टर्म के अंदर थोड़ा सा आपको सावधानी रखनी है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। आज यहाँ पे आप देखोगे कि नाइन्थ और ये नाइन्थ यहाँ पे मई को रिकॉर्ड हो रहा है, टेंथ मई के आपके पास में आ रहा है, और ऑलमोस्ट यहाँ पे 20 से 25 डेज हैं, ठीक है, यहाँ मैनेज कर लीजिए। उसके बाद में फिर से मार्केट न्यू लाइफ लाइफ हाई की तरफ जाएगा और फिर से मार्केट के अंदर लाइफ हाई के बाद में थोड़ा अपसाइड बनने के बाद में वापस से करेक्शन भी होंगी, फिर से लाइफ हाई बनेगा। इसी तरीके से मार्केट चलता है, तो डरना घबराना बिल्कुल भी नहीं है। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.